बीजेपी चुनाव समिति की बैठक खत्म हो चुकी है। ASHWINI CHOPRA जो कि सांसद हैं इस वक्त हमारे साथ हैं। चोपड़ा साहब, क्या कुछ तैयारियाँ की गई इस बैठक में?
आ, नहीं, ये बैठक जो थी ये तैयारियों की नहीं थी, ये चिंतन मंथन की बैठक आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि एक तो हमारे कैलाश जी मध्य प्रदेश से प्रभारी बन के आए हैं, उनके साथ सभी भारतीय जनता पार्टी के जितने भी सांसद थे और कार्यकर्ता थे और जितने भी अधिकारी थे भारतीय जनता पार्टी के, उन सब का एक तरह से उनका परिचय कराया गया, इंट्रोडक्शन उनसे हुई, उन्होंने उनकी सबको मौका दिया बोलने का, अपने विचार सबने रखे। और दूसरी बात थी कि पिछले दिनों जो रथ यात्राएँ निकली हमारी, उन रथ यात्राओं के बारे में मंथन किया गया और सभी ने अपने अपने जो थे अनुभव इस इन यात्राओं के वो बताए। और सबके अनुभव सुनने के बाद मैं भी रथ यात्रा में था, तो बहुत ही उत्साहित वातावरण अंदर बना, क्योंकि सभी की रथ यात्राओं को बहुत लोगों ने पसंद किया।
जी।
आम जनता जो थी वो भीड़ की भीड़ सुन लोगों को, हमारे नेताओं को सुनने के लिए आती थी। और मुझे ये लगता है कि जिस ढंग से इन यात्राओं से काम शुरू हुआ है और आगे चल के और भी ये तेज़ होगा और भारतीय जनता आने वाले समय में बिना किसी सहारे के, क्योंकि अब तक तो सहारों के बनती थी, लेकिन अब अपने बल पर भारतीय जनता पार्टी 60 से पैंसठ सीटें लेकर के मोदी जी की जो वेव है वो अभी भी चल रही है। लोगों के अंदर मोदी जी के प्रति अभी भी, भी वैसे ही प्यारा, वो समझते हैं कि 100 दिन के, के जो उन्होंने काम किए हैं उनको, उनके मद्देनज़र वो समझते हैं आगे चल के भी ये बहुत तरक्की करेंगे। और दूसरी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रति लोगों का विश्वास इन चुनाव में जिस तरह से हम जीते हैं बहुत कायम हुआ है। तो मैं समझ, मुझे लगता है कि इस बार हम बहुत अच्छे मार्जिन से जीतेंगे और अपनी सरकार बनाएँगे।
बी बीजेपी की रथ यात्राएँ काफ़ी सफल रही हैं, लेकिन कांग्रेस पब्लिसिटी कमेटी की बैठक हुई, कांग्रेस भी इस बार हाईटेक तरीके से प्रचार करेगी, तो क्या कुछ लगता है आपको, कांग्रेस क्या बीजेपी को प्रचार के जरिए मात देने में सफल हो पाएगी?
ये तो समय बताएगा। सभी हाईटेक हो गए अब तो, अब तो को-, कोई ऐसा रहा ही नहीं जो हाईटेक नहीं है। आप देखिए विनोद शर्मा भी हाईटेक हैं और कांडा भी हाईटेक हैं, छोटी छोटी पार्टियां भी हाईटेक हैं। तो हाईटेक, हाईटेक होने की बात नहीं है, सवाल ये है कि जनता किसको पसंद करती है।
तो क्या लगता है
हाईटेक, हाईटेक होने से कुछ नहीं होगा। जनता ये देखना चाहेगी कि कौन सी ऐसी कैसा राजनीतिक दल है जो जनता के फायदे के लिए काम करेगा। और इन 100 दिनों में मैं ये समझता हूँ कि हरियाणा के जो सांसद हैं और हरियाणा के जो केंद्र की सरकार है हरियाणा के अंदर, उन्हों-, उन्होंने काफ़ी ऐसे काम किए हैं जिससे कि जनता को लगता है कि आगे चल के भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के अंदर अगर उसकी सरकार बनती है तो उससे उसको बहुत फ़ायदा होगा।
कांग्रेस बार बार आरोप लगा रही है कि बीजेपी के पास कोई मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं है। आपका और राव इंद्रजीत जी का जब विवाद सामने आया तो कांग्रेस ने इस पर खुलकर चुटकी ली।
हमारा कोई विवाद नहीं है, मैंने आपको पहले अभी मैं कह रहा था, हमारा कोई विवाद नहीं है, हम दोनों बड़े बहुत अच्छे दोस्त हैं और आज हमने इकट्ठे बैठ के चाय पी, हम इकट्ठे बैठे थे। हाँ उन्होंने मुझे बिस्कुट खिलाया, ये तो आपस में दोस्तों की कभी कभी झगड़ा हो जाता है, तो हमारे में कोई आपस में मनमुटाव नहीं है किसी का भी।
तो क्या माना जाए, बीजेपी अपने दम पर अब पूरी तरीके से सरकार बना लेगी हरियाणा में?
हर हालत में बनाएगी, हर हालत में बनाएगी। और मैं आपको ये इतना बता दूं, जो जो लोग ये कहते हैं ना, तो मैं इंद्रजीत जी के इलाके में जा कर के अगर वो मुझे कहेंगे तो मैं उनके जो उनके कैंडिडेट होंगे ना, उनके लिए भी भाषण देने जाऊंगा और वो मेरे इलाके में भी आएंगे भाषण देने के लिए। तो ये जो अटकलें हैं ना, इनको ख़त्म कर दो आप।
जी बिल्कुल, तो जो अटकलें हैं उन पर विराम लगता जा रहा है और बीजेपी पूर्ण बहुमत से सरकार बनाती जा रही है और राव इंद्रजीत जी और ASHWINI CHOPRA के बीच जो विवाद था उसे उन्होंने सिरे से खारिज कर दिया। PRASHANT SHARMA, Sadhana न्यूज़, दिल्ली।